हेलो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं फिर से आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आई हूँ, जो कि आपके लिए बहुत ही उपयोगी होने वाली हैं और इनसे आपका काम भी बहुत ही आसान हो जाएगा। तो अब हम कुछ देर न करते हुए हम चलते हैं अपनी टिप की तरफ और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला टिप है इस दाल को लेकर, क्योंकि आज हमें बनानी है खिचड़ी। तो मैं बनाने जा रही हूँ आज खिचड़ी। तो मैंने दाल और चावल दोनों ले लिए हैं, आप देख सकते हो। तो इनको मैं अब धोऊंगी। तो मैं क्या करूँगी, जैसे कि अपन लोग ये दाल वगैरह धोते हैं ना, तो उसका पानी क्या करते हैं हम लोग फेंक देते हैं, ठीक है। लेकिन ये वाली ट्रिक देखकर आप, आप लोग आज के बाद इस पानी को नहीं फेंकोगे बिल्कुल भी। तो इस पानी का भी आज हम यूज करेंगे, बहुत ही अच्छा। तो अच्छे से दाल धो लीजिए। तो मैं देखिए अच्छे से दाल धो रही हूँ और इसको थोड़ी देर में भीगने के लिए रख दूँगी। तो ये मैंने पाँच मिनट के लिए दाल को भीगने के लिए रख दिया है और हमारी दाल भींग चुकी है, दाल और चावल दोनों। तो अब मैं इसका पानी निकाल लूँगी और इसका पानी मैं एक चलनी से छान लूँगी। तो इस पानी का हम उपयोग करेंगे पौधों के लिए, ठीक है। तो हम दाल चावल, कोई भी दाल है, चावल वगैरह हैं, तो इनको धोने के बाद हम इनका पानी बिल्कुल भी नहीं फेंकेंगे। इनका पानी हम डालेंगे पौधों में, जो कि पौधों के लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं। और इनसे ये पानी पौधों में डालने से पौधों को काफ़ी सारे विटामिन्स में जो भी प्रोटीन वगैरह होती हैं पौधे के लिए, वो इनसे उसको पौधों को मिल जाती हैं और आपके पौधे काफ़ी ग्रोथ करेंगे और यकीन मानिए पौधे हरे भरे हो जाएंगे। तो ये एक बहुत अच्छा उपयोग है पानी यूज करने का। तो आज से हम पानी बिल्कुल भी नहीं फेंकेंगे। तो अब हमारी अगली टिप है क्या, तो हमारी अगली टिप है पालक को लेकर, हरी सब्जियों को लेकर। क्या होता है, जैसे हम पालक वगैरह ले आते हैं, इसमें थोड़ा भी पानी वगैरह रह जाता है या हम ऐसे ही फ्रिज में रख देते हैं तो हमारी पालक गल जाती है। तो अब हम क्या करेंगे कि हमारी पालक बिल्कुल भी नहीं गले, तो क्या करेंगे, देखिए मैंने पालक ले ली है। अब मैं इस पालक की ये जड़ है ना इधर, इनको मैं कर दूंगी कट, ठीक है। आप भी इसी तरीके से पालक की कट कर लेना। और मैंने पालक को कट कर लिया है अच्छे से और अब हम इसको कर लेंगे पालक को साफ भी हमें करना है। तो पालक की ये कट करने के बाद सारी जड़ें हटा देनी है, कोई भी जड़ हमको इसमें नहीं रखनी है। तो पालक मैंने कर ली है बिल्कुल एकदम से साफ, एक एक पत्ता करके। तो अब हम क्या करेंगे, हम लेंगे न्यूज़पेपर। तो हम इस पालक को न्यूज़पेपर में रखेंगे, ठीक है। तो इस पालक को हम न्यूज़पेपर में रख लेते हैं अच्छे से। तो देखिए मैंने सारी पालक न्यूज़पेपर में रख रही हूँ।
और पता है ना इससे क्या होता है, पालक है ना जैसे थोड़ी भी गीली होती है, नमी होती है, तो ये न्यूज़पेपर उस पानी को सोख लेता है। तो मैंने इस पालक को रख दिया है। अब हम इसको अच्छे से न्यूज़पेपर में फोल्ड करेंगे, ठीक है। दोनों तरफ से फोल्ड कर लीजिए और इधर से भी फोल्ड कर लीजिए। तो इस तरीके से अगर आप पालक को फ्रिज में न्यूज़पेपर में लपेट कर रखते हो तो आपकी पालक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, मेरा यकीन मानिए। और इस तरीके से अगर हम पालक रखते हैं इसमें फोल्ड करके, और भी हम कोई ग्रीन सब्जी है जैसे कि मेथी वगैरह, उसको भी हम न्यूज़पेपर में रैप करके रखते हैं, इसी के ऊपर रखेंगे तो इससे हमारे फ्रिज का स्टोर भी नहीं भरेगा और काफ़ी सारा स्टोर रहेगा, यानी कि जगह रहेगी फ्रिज में रखने के लिए, क्योंकि ये सारा सामान हम एक दूसरे के ऊपर रख सकते हैं। तो ये वाली भी टिप आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी। अब हम चलते हैं अपनी अगली टिप की ओर। हमारी अगली टिप क्या है, जैसे कि ये कछली वगैरह होती है, तो जैसे हम पूड़ियाँ सेकते हैं ना, तो क्या होता है, ये हो जाती है इधर गर्म, ठीक है, गैस की गर्माहट लगती है तो ये हो जाती है गर्म। तो गर्म हो जाने के बाद जब हम पूड़ी निकालने के लिए इस कलछी को उठाते हैं तो क्या होता है, इस तरीके से हमारा हाथ जल जाता है, एकदम से हम चौंक जाते हैं और इसको हम छोड़ देते हैं, ठीक है। तो इसके लिए आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा और बेहतरीन उपाय लेकर आई हूँ कि आपके हाथ भी नहीं जलेंगे और हमारी कलछी भी बिल्कुल भी गर्म नहीं होगी, आप यकीन मानिए। तो हम क्या करेंगे, कलछी को हम पहनाएंगे आज सॉक्स। तो हम क्या करेंगे, पहले सॉक्स को कर लेंगे हम अंदर की तरफ फोल्ड, हाफ फोल्ड कर लेंगे इसको अंदर, ठीक है। तो देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, इसी तरीके से आप भी इसको फोल्ड करना, और ये बहुत ही अच्छा उपाय है कलछी गर्म ना होने का। तो देखिए मैंने सॉक्स को फोल्ड कर लिया है, ठीक है। तो अब मैं इस सॉक्स को कलछी को पहनाऊंगी। देखिए मैं किस तरीके से पहना रही हूँ। आप इस तरीके से कलछी में अच्छे से इसको पहना कर, और ये रबड़ बैंड आपको जो दिख रही है ना, तो हम इस पर लगा देंगे अब इस रबड़ बैंड को, ठीक है। तो ये रबड़ बैंड अब मैं इस पर अच्छे से लगा देती हूँ, जिससे कि ये सॉक्स हमारा खिसकेगा नहीं, अच्छे से इस पर टाइट हो जाएगा। तो देखिए मैंने इस पर रबड़ बैंड लगा दी है। तो ये हमारी कच्ची अब तैयार हो गई है कलछी पूड़ियाँ सेकने के लिए। तो देखिए अब ये बिल्कुल भी गर्म नहीं होगी। इसमें मैंने डाल दी है कढ़ाई में पूड़ी। तो क्या होता है, जब हम पूड़ी वगैरह सेकते हैं तो ये गैस की लो हमारी कढ़ाई के चारों तरफ हो जाती है, जिससे हो जाती है हमारी कलछी गर्म, तो हाथ जलने का डर रहता है। इस तरीके से अगर आप अपनी पूड़ियाँ सेकोगे तो आपकी कलछी भी गर्म नहीं होगी और ये आपके लिए बहुत ही बेहतरीन ट्रिक है। और I hope आपको ये वाली टिप भी पसंद बहुत ही आई होगी। जो भी मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक शेयर करना और फैमिली के साथ और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। तो आपकी अब कलछी बिल्कुल भी गर्म नहीं होगी, देख सकते हो आप। तो अब हम चलते हैं अपनी अगली टिप की ओर। तो क्या है, ये गिलास हैं। तो गिलास हमारे क्या है ना, फंस जाते हैं।
तो गिलास फंस जाने के कारण इसमें से निकलते नहीं हैं। तो ऐसा हम क्या करें कि इन गिलासों को हम आसानी से निकाल सकें। गिलास फंस जाने के बाद हम कितना भी इनको घुमाते, कुछ भी करते हैं तो ये निकलता नहीं है गिलास। देखिए आप, गिलास में खूब ताकत से निकाल रही हूँ, फिर भी नहीं निकल रहा है क्योंकि ये आपस में फंस गए हैं। तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे, हम ये साइड से किनारी है ना, इसमें हम डाल देंगे पानी। देखिए मैं किस तरीके से पानी डाल रही हूँ, इसी तरीके से आप भी इसमें पानी को डाल देना गिलास के चारों तरफ, ठीक है। तो इसमें नीचे पानी पहुँच जाएगा। और अब हम इसमें डालेंगे ठंडा पानी, ठीक है। तो ठंडा पानी मैंने बोतल ले ली है पानी की, ठंडी फ्रिज में से निकाल ली है मैंने। तो अब मैं ये ठंडा वाला पानी इस ऊपर वाले गिलास में डाल दूँगी, ठीक है। तो मैंने थोड़ा सा पानी इसमें डाल दिया है और अब हम इसको रखेंगे गैस के ऊपर, ठीक है। तो इसको मैंने गैस के ऊपर रख दिया है और अब ये गर्म होगा। जैसे ही गर्म होगा आप देख सकते हो तो ये गिलास धीरे धीरे अपने आप से ऊपर की तरफ उठने लगेगा। तो आप देख सकते हो अभी इसकी एकदम से चिपी मिली हुई थी, तो ये गिलास थोड़ा सा पहले से ऊपर की ओर आ गया है, आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आपके गिलास निकल जाएंगे कितनी भी तेज़ फंसे हों, क्योंकि इसमें जो ठंडा पानी है ना वो है उसमें ऊपर से और नीचे से गर्म हो रहा है, तो दोनों में गैप हो रहा है, भाप बन रही है, तो वो गिलास खिसक जाता है ऊपर की ओर। तो ये गर्म था इसलिए मैंने इसको कपड़े से पकड़ा है, आप भी सावधानी से निकालना। तो मैंने इस तरीके से गिलास को पकड़ लिया है, आपको दिखाती हूँ मैं। देखिए गिलास बिल्कुल निकल चुके हैं। अब मैं इसका पानी हटा दिया है। देखिए अंदर पानी था इसलिए ये गिलास निकल गए हैं। तो इस तरीके से आप भी अपने फंसे हुए गिलासों को निकाल सकते, कटोरी हो या गिलास हो। I hope आपको ये वाली भी टिप बहुत ही पसंद आई होगी।